चार शाते लुटोरों को तीन अदद मोटर साइकल, छे मोवाइल फोन, एक अवेद तमंचा और एकजार एक सो पचास नगत रुपए के साथ खजनी थाने की पुलिस टीम ने गरफतार किया है ब्युक्तों की पहचान विशाल यादो और छोटे पुत्र शीता राम यादो निवासी, सिंदुली विंदुली थाना रामगरताल, मुम्ताज और राजो पुत्र, सफीक एहमद निवासी, निजामपूर, गुडियाना थाना तिवारीपूर, रवी मौर्या पुत्र, तारिक का खुलासा करते हुए, स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग ने बताया कि गुरफतार के गयब युक्तर शातर किस्म के लुटे रहे हैं, इनका पुराना आपराधिक इतिहास भी है, उन्होंने बताया कि मुवाइल छेनैटी के साथ ही या मोटर साइकल लूट की घट करने वाली पुलिस टीव में खजनी थाना अध्यक्ष मृतिंजय कुमार राय उपनिरिक्षक विनय कुमार पांडे चौकी प्रभारी उन्वल उपनिरिक्षक सुनील कुमार कश्यप कॉंस्टेबल गौतम जैसवाल एजय सिंग पिंटू चौहान राज नारायन धुएवन कुमार गौर्ण, रमन कुमार वर्मा, पिंटू सिंग और इंद्र प्रगास यादो शामिल रहें इस संबन्द में गुरखपुर नियूस से बात करते हुए एसपी साउथ अरुन कुमार सिंग ने कहा जमने हैं कि आया, अके इस दो बहूँ है ओपन तो पिसे इस लाइडा क्या रहे है भरस्तर बातक ग्स्यर पीixon उत में इसे भणा यта प्वारे सब्सक्राइक चाहिए। मोबाइल या इस तरह की छिनेती करने वाले एक गैंग को पकड़ने में सफलता मिली है इस गैंग द्वारा एक घटना भी कुछ दिन पहले छपिया मोड पर की गई थे एक दमपदी को लूट लिया गया है उसमें तीन अव्युक्त गिरफतार हुए थे इनका जो मुख्य अव्युक्त था विशाल या दो वह भी पुलिस की पकड़ से बाहर थे उसने फिर एक उनवल में घटना कर दी और वहां से घटना करके जब भागा ते एक मोटर साइकल से टकरा गया था वहां लोगों ने इसका नमबर नोट कर लिया था मोटर साइकल का उस मोटर साइकल के माध्यम से जब हम आगे बढ़े तो पता जला कि ये मोटर साइकल विशाल या दो ही चला रहा है तो पुलिस खजनी की ज़्यादा सक्री थी क्योंकि अब विशाल अगली वारदात भी कर सकता बीती रात में पुलिस को सफलता मिली कि ये तीन बाइक से चार लोग जा रहे थे जिसमें विशाल यादो था उसका एक साथी विशाल कुमार है मुम्ताज है और रवी मौरिया है इनको जब मुख्विर की सूचना पे पुलिस ने घेर घार कर पकड़ लिया तो इनके पास से एक तो उनवल में जो साथी सवार से मोबाइल लूटा गया था वो मोबाइल बरामद हो गया पांच अन्य मोबाइल फोन जो इन्होंने विभिन जगहों से छीने थे वो मिल गए इसके अलावा छीनेती की घटनाओं में प्रियुक्त मोटर साइकिल बरामद हुई और दो अन्य मोटर साइकिल ने जो इनके पास थी जो मुस्की छान बेन की गई तो पता चला कि ये गुलरिया से चोरी हुई है जिनका अभयोग वहाँ पंजिक्रित है विशाल यादो पकड़ा गया है और अब हम उमीद करते हैं कि उस छेतर में जो इस तरह की घटनाए हो रही थी उसमें रोग लगेगी और विशाल के खिलाप इस मुकदमे के अलामा हम गंगिस्टरेट में करते हैं पुराना अपरादी की तिहास लंबा है विशाल के खिलाप तो 11 मुकदमे हैं इनका दूसरा साथी मुम्ताज उसके खिलाप 5 मुकदमे हैं दो अनिके खिलाप अभी मुकदमे कम है